दिसंबर जनवरी में ठंड की वज़े से एक घंटा एक्ष्ट्रा नहीं दाती थी लेकिन मार्च अपरेल में वो अब वसूल हो जा रहा है क्योंकि पांच बज़े अलारम बजते ही उठ जा रहा हूँ और बिस्तर से बाहर भी निकल जा रहा हूँ कोई आलस नहीं है तो बहुत सारी लोग कमेंट कर रहे थे वह व्लॉग क्यों नहीं आ रहा है इंस्टा पर भी मैसेज कर रहे थे तो अभी पिछले कुछ दिनों से तवियत खराब चल ले थी क्योंकि फरवरी में भी बुखार अपडाउन हो रहे थे और मार्च में भी वही था सीन तो यह दोख 50 पॉइंट है 0 से 15 के बीच पे होना चाहिए था लेकिन यह बढ़ा हुआ है तो उन्होंने अपनी दवाईयां दी है बुखार की फिछले तीन दिनों से अब एकदम सही है बाहर का खाना बंद करना है जंक फूड फूड फास्फूड यह बिल्कुल नहीं खाना वैसे भी म नार्मल हो गई है नहीं तो फिर दो तीन दिन तो मैं बेट पर ही था लाइब्रेरी जाना बंद कर दिया था जिम बंद डाइट सब कुछ बंद पढ़ाई भी होई नहीं पा रही थी अभी सब कुछ सही चला है इसलिए मैंने सोचा व्लॉग बना के अपडेट कर देता हू आई थिंक 20-21 दिनों के बाद ही वीडियो आ रही है तो चलो फिर अपना पहला सेशन यह कंप्लीट करते हैं छेवेश से लेके साड़े साथ बेट तक उसके बाद फिर चलेंगे जिम अभी साड़े साथ बज गया है जिम जाने के लिए रेडियो लोते हैं प्री वर्काउट हमारा रहेगा एक बलेक कॉफी दो ब्राउन ब्रेट और थोड़ा सा इसमें पीनट बटर केला नहीं खाऊंगा कि क्योंकि रिस्क नहीं लेना है अब जुखा मुकार का और यह मैंन इसे प्री वर्काउट अपना कम्लेट करते हैं और निकलते हैं जिम 9 बज़े तक जिम कंप्लीट हो गया है चलते हैं रूम पे रास्ते से ले लेते हैं नास्ता बनाने के लिए एक छोटा पैकिट का दूद और आज कल मैं बना रहा हूं हल्दी वाला दूद थोड़ा से उसमें बदाम डाल गए जुखाम बुकार में हल्दी वाला दूद फा कि न्यूज में क्या है साड़े दस में तक नहां भी लिया था अब जल्दी से रेडियो लेते हैं क्योंकि 11 बज़े से हमें निकलना है लाइफ रेडि के लिए और जैसा कि डाक्टर ने बताया है कि फल वल थोड़ा खाया करो आज फल में मैंने थोड़ा सा पपिता कर रहा था और दो अनार और साथ ही जात मैं न्यूज अनलसी भी देख रहा हूं उसे कंप्लीट कर लेते हैं दस मिनट में उसके बाद फिर अपना रेडियो होते हैं जन्दी से बुक्स रख लेते हैं और लेप्टाप भी रख लेते हैं क्योंकि तुछा सा लेक्चर भी देखना रहता है वहां पर और डॉक्टर ने बोला है कि जब तक बुकार ठीक से खतम नहीं हो जाता मतलब एक हफ्ता दस दिन तक गरम पानी ही पियो इसलिए आज कल मैं एक बोतल गरम पानी करके ले जाता हूं लाइब्रेरी और साम तक वो चलता है साम में वापस आता हूं जो उस जो सेकेंड वाली बुक है क्लास 12 की वह मैं कंप्लीट करूंगा तो यह दोनों जो NCRT हैं बहुत ही बेसिक डेटा इसमें है इसमें से कुष्चन मोशली बनते ही नहीं है जो भी कुष्चन बनेगा हिमन जोगर्फी पर चाहे पॉप्लेशन हो गया अगरिकल्चर हो गया व जो कि इसमें बहुत सेलेक्टिव चेप्लेशन ही पढ़ने है सारे पढ़ने भी नहीं है पहला सेशन में रहा था धाई गंटे का 11 बज़े से लिएकर देड़ बज़े तक यह सेशन हमारा हो गया कंप्लीट अब चलते हैं लंच करने के लिए मेस और आज हमारे मेस में बना के बाद दो बज़े में फिर वापस आगया लाइबरेरी में और 10-15 में ट्रेश्ट करने के बाद अब हमारा सेकंड सेशन यहाँ पर सुरू होगा अगें जियोगरफी का ही NCRT में कंप्लीट करने माला हूँ दो तीन चैप्टर जो रहे गए हैं उसे यह कंप्लीट कर लें उससे भी पढ़ लेता हूँ क्योंकि उसमें जो फीजिकल मैप है वो तो स्टैटिक है उसमें क्या चेंजेस होंगे बाकी दिसा पॉब्लीकेशन की है मेरे पास यह जियोगरफी मास्टर जियोगरफी करके इसमें भी बहुत अच्छा डेटा दिया हुआ है ले टेस्ट है तो इससे मैं कर ले रहा हूँ चार बेस लिए के पांच बेस तक एक घंटे मैंने मैपिंग के कुछ चैप्टर कर लिये थे उसके बाद अब पांच बज़ गया है चलते हैं रूम पे पांच बेसे लिके छे बज़ तक एक घंटे का यह हमारा रहेगा ब्रेक लेटाप लग सवा 9 बज़े तक जो भी हो तो इस सेशन में मैं सबसे पहले लगाया था जीसी लियोंग से वोल्काइनिजम और अर्थिक्वेक्स वोल्काइनिजम वाला टापिक जीसी लियोंग में थोड़ा सा डिटेल्स में दिया गया है जबकि NCRT में नहीं दिया है बहुत थोड़ा स दिया गया है और NCRT में वो बहुत अच्छे से दिया गया पी वेव एस वेव पूरा डिटेल्स समझाया है अब 2023 में पी वेव एस वेव पर कोजिशन भी आया था तो मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ जीसी लियोंग पड़े NCRT को स्किप कर दें या NCRT पढ़के जीसी लियो अर्थ क्रश्ट उसकी बाद मैंने कुछ पी वाई क्यू लगा थे और कुछ टेस्ट वाले इंकोईशन भी सौल किये थे इस तरह से हमारे सारे सेसन हो गये थे कंप्लीट रात के बज गये थे नव अब चलते हैं रूम पे अपना सारा समान रख लेते हैं पैन कापी किताब सब कुछ और रास्ते से ही डिनर लेके चलेंगे क्योंकि बनाना तो रहता नहीं है अभी ऐसे डाक्टर ने तो मना किया है कि बाहर का खाना नहीं खाना लेकिन उनका मतलब यह कि बाहर का फास्ट फूड जंक फूड ऑईली स्पाइसी खाना नार्मल डाल रोटी हो तो चल जाएगा तो डिनर में मैं सिंपल दाल तंदोरी रोटी लेकर आया था थोड़ा सा इसमें डाल दिया घी साड़े नहोबे तक डिनर भी कंप्लीट कर लिया था आदे गंटे रेष्ट करने के बाद दस बेसे अब हमारा ये लास्ट सेशन रहेगा सी सैट का सी सैट मैं कभी- यात में लास्ट सेशन में लगाता हूँ और ये हमारे रहेगा 10 बेसे लेके 11 सवा 11 साड़े 11 तक आज तो एक दिड़ घंटे का ही है वैसे तो मैं दिन में 2-5 घंटे का रखता हूँ सैशन तो ये सैशन हम कंप्लेट कर लेते हैं और आज के व्लॉग बस यहीं तक रखते ह आई होप आपको अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब कर लेता बाकी अपना अपना सेहत का ख्याल रखो बड़ाई लिखाई अच्छे से करो ठीक है नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए बाए बाए